नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है CHARCHAA में। क्या आप लोगों ने कभी यह सोचा है कि भोजपुरी इंडस्ट्री के जो बड़े-बड़े स्टार हैं, बड़े-बड़े SINGER हैं, लड़ाई अक्सर फेसबुक में लाइव आकर ही क्यों करते हैं? हमेशा आपने देखा होगा कोई भी विवाद हो, चाहे कोई पर्सनल विवाद हो, चाहे गाने को लेकर हो, चाहे फिल्म को लेकर हो, चाहे स्टेज शो को लेकर हो, आपस में जब लड़ाई करते हैं तो फेसबुक में लाइव आकर ही क्यों करते हैं? क्या इनके पास एक दूसरे का टेलीफोन नंबर नहीं होता? क्या इनके पास एक दूसरे के घर का एड्रेस नहीं होता? क्या ये एक दूसरे को पहले से नहीं जानते? क्या ये एक दूसरे के घर वालों से परिचित नहीं है? क्या ये आपस में पार्टी नहीं किया कभी इन्होंने? क्या ये एक दूसरे के पीए को, मैनेजर को नहीं जानते? क्या अपना मैसेज ये एक दूसरे को टेक्स्ट करके, व्हाट्सएप करके नहीं दे सकते? फिर क्यों, आखिर क्यों फेसबुक में लाइव आके ही ये अपनी बात कहते हैं? क्या आपने कभी सोचा है? नहीं सोचा तो अब सोचना स्टार्ट कर दीजिए। सब कुछ डिपेंड करता है टीआरपी, पब्लिसिटी स्टंट। इन्हें चाहिए टीआरपी, क्योंकि अगर ये मिलके अपनी बात एक दूसरे से कह लेंगे तो वो टीआरपी नहीं मिलेगी, इनके विषय में लोग चर्चा नहीं करेंगे, इनके विषय में खबर नहीं बनेगी, ये सोशल मीडिया पे ट्रेंड नहीं करेंगे। और जो सोशल मीडिया पे आज के टाइम पे ट्रेंड नहीं करेगा, ना वो कहीं बच सकता है, ना उसे लोग सुनेंगे, क्योंकि जब आपके बारे में चर्चा ही नहीं होगी तो आप कितना भी अच्छा गाइए, क्या ही कर लीजिएगा। इसलिए ये सब कुछ टीआरपी के लिए किया जाता है, भोली भाली जनता यानी कि आपको गुमराह करने के लिए किया जाता है। आके कहते हैं कि आप हमारी अदालत हो, आप हमारे भगवान हो, आप जो चाहोगे वही होगा। सिर्फ और सिर्फ सिंपैथी गेन करने के लिए आपको भावुक किया जाता है। जाति के नाम पे, प्रदेश के नाम पे, जिले के नाम पे आपको उकसाया जाता है ताकि आप उनके फेवर में आ जाएं और जो दूसरा आदमी है उसके आप अपोजिट में चले जाएं। 95% लोग इस बात पे बहकावे में आ जाते हैं, लेकिन जो 5% शिक्षित होते हैं, समझदार होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, अपने दिमाग से चलते हैं, उनके बहकावे में नहीं आते। इसीलिए सब होता है, फेसबुक में आके लड़ाइयां होती हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ टीआरपी स्टंट है। ये जहां तक मेरी समझ है यही कहती है। आप लोग क्या समझते हैं इसके बारे में? हमेशा आपने देखा होगा कि बस फेसबुक लाइव आना है, किसी को कुछ भी बोल देना है, चाहे छोटा कलाकार हो, नया कलाकार हो, अभी दस गाने गाए हो, चाहे बहुत पुराना कलाकार हो, फेसबुक से ही फेसबुकिया लड़ाई होती है। आप देखते हैं कभी कोई जेल जाता है, जेल जाते हुए किसी को देखा, किसी को देखा आपने आपस में लड़ाई करते हैं, कोई जेल जाता है, कोई एक दूसरे के ऊपर केस करता है, कोई किसी के ऊपर गाना भी गा दे रहा है आज के टाइम पे, तो कोई नहीं, बस धमकी कि तुम्हें कानून कार्रवाई कर देंगे, ये कर देंगे, ढिकाना कर देंगे, एफआईआर कर देंगे। कुछ होता है? नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ यहां आम जनता को मूर्ख बनाया जाता है।
आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट जरूर करिएगा। और डेफिनेटली मेरा ये मानना है कि ये सिर्फ और सिर्फ टीआरपी के लिए होता है, नहीं तो आप लोग आपस में समझ सकते हैं, लेकिन आप लोग अपने फैंस को लड़ाने की कोशिश करते हैं, गुमराह करने की कोशिश करते हैं। और बहुत से बेचारे ऐसे हैं जो आपको भगवान मानते हैं, दिल में बसाते हैं, इतना अपने माँ बाप को प्यार नहीं करते होंगे, उनकी फोटो लगा के नहीं घूमते होंगे जितना आप लोग की फोटो व्हाट्सएप की डीपी, फेसबुक की डीपी में लगा के और अपने मोबाइल में रखते हैं। आप लोग प्लीज कमेंट करिए और ऐसे लोगों का बाइकआउट करिए जो, जो अपने फैंस का गलत इस्तेमाल करता हो, उसे बिल्कुल ही बाइकआउट करिए, वो चाहे कोई भी हो, एक्स वाई जेड। धन्यवाद। मुझे पता है मेरी बातें बुरी लगेंगी, लेकिन कड़वी दवाई हमेशा अच्छी होती है, आदमी जल्दी स्वस्थ हो जाता है। फिर से एक बार आपने अपना समय दिया, इस वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए तहे दिल से आपका शुक्रिया।